नमस्कार दोस्तों, क्लास नाइन्थ महराष्ट्र स्टेट बोर्ड मैथमेटिक्स पार्ट फर्स्ट अल्जेब्रा चाप्ट नुम्बर थर्ड पल्ला मेल्स प्रेक्टिसेट 3.1 तो प्रेक्टिसेट 3.1 के हमें question और answers इस वीडियो में solve करने हैं तो इसके जो पहले दो वीडियो बने हैं उनमें हमने basic concepts इस प्रेक्टिसेट के जो भी अवशक थे वो सभी हमने explain किये हैं वहाँ पे पहले आप वो दो वीडियो जरूर देखें फिर उसके बाद आप practice it देखें तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा अब वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी को request है कि चैनल को subscribe करें लाइक करें और शेर करें और बिल आइकन प्रेस करें जिससे कि आपको आने वाले वीडियो के notifications मिल जाए अब question number one इसमें है state whether the given algebraic expressions are polynomials or not तो इसके लिए हमें polynomial की definition तक जाना होगा definition polynomial की क्या है जो हमने पहले के वीडियो में explain की है उड़ी है कि variable का जो exponent होगा किसी algebraic expression में वो non-negative integer होगा तो वो पर्लामेल होगा अब हमें समयना है कि पर्लामेल कब नहीं होगा जब variable का जो exponent है वो negative या फिर fraction में होगा तब वो पर्लामेल नहीं होगा तो यहाँ पर not polynomial अब variable हमें यहाँ पर देखने है यहाँ पर y वेरियाबल है प्लस 1 अपन y अब y का जो exponent है वो 1 ही है यहाँ पर लेकिन y denominator में है तो जब भी हमें variables का power देखना है यहाँ पर variables की power देखने है variables भी numerator में होने चाहिए तो y प्लस 1 बाई y अगर हमें इस y को numerator में लेना है तो y प्लस 1 अपन y को हम y raise to power minus 1 लिख सकते हैं क्योंकि negative exponent यहाँ पर जो positive exponent होता है variable का हमने अगर numerator में ले लिया तो जो exponent होगा वो plus का minus होगा minus का plus होगा plus का यहाँ पर होगा minus तो y raise to power minus y तो y plus y raise to power minus y तो यह polynomial नहीं होगा क्योंकि variable की जो power है वो negative आएगी तो हम यहाँ पर सिर्फ no it is not a polynomial अब 2 minus 5 into square root of x square root of x है तो x की power 1 में 2 होगी तो power 1 में 2 है तो no it is not a polynomial यह polynomial नहीं है अब देखिए यहाँ पर variable की power 2 है 1 है और यहाँ पर constant value है तो यह polynomial होगा तो हमें लिखना yes it is a polynomial yes यह polynomial है अब 2 y raise to power minus 2 plus 7 y minus 5 और यह value है तो की power यहाँ पर नहीं है तो यह पर यह polynomial नहीं है अब तो इसे हम polynomial कहेंगी सिर्फ 10 दियागा है तो yes it is a polynomial यह polynomial है question number 2 है देखिए write the coefficient of m3 in each of the given polynomials तो m3 का coefficient लिखिए तो यहाँ पर m3 है coefficient नहीं है कुछ भी मतलब plus 1 होता है तो यहाँ पर m3 का coefficient होगा 1 अब यहाँ पर m3 का coefficient है minus root 3 और यहाँ पर m3 का coefficient है minus 2 by 3 तो answer हमें लिखना है minus 2 by 3 coefficient of m3 और यहाँ पर हमें example लेते हैं x raised to power 4 minus 3 x square plus 8 अब यहाँ पर x cube की term है ही नहीं x cube की term तो जब x cube की term नहीं होती है तो x cube का जो coefficient होता है वो 0 होता है write the polynomial in x question number 3 है using the given information monomial having degree 7 degree 7 है ऐसा monomial monomial मतलब एक ही term होगी binomial मतलब जिस polynomial में 2 terms होगी और trinomial का मतलब है जिस polynomial में 3 terms होगी अब monomial में एक ही term होती है तो एक ही term में हमें x raise to power 7 लिखना है अब इसके साथ कोई भी आप coefficient लिख सकते हैं 2 लिखिए minus 2, minus 7, minus 1, minus 2 by 3 कुछ भी यहाँ भी coefficient हो सकता है numbers के form में 2 x raise to power 7 या फिर minus 3 x raise to power 7 तो यह हुआ monomial having degree 7 binomial having degree 35 binomial का मतलब 2 terms और degree 35 होनी चाहिए तो एक जो term होगी उसमें variable का exponent 35 होगा और minus 7 लिखिए 7 x लिखिए और x की जो power लिखने है 35 से कम लिखनी है यहाँ पर और कोई भी हो सकते 34, 33, 32, 31, 1, 2, 3, 4, 5 आप कुछ भी लिख सकता है सबस्टेन हमने ली तो इस polynomial की degree 35 और यह binomial हो गया अब next जो question है इसमें ट्राइना में लिखना है having degree 8 8 लिखरी का अब अगर हम x में ही लिखना है सभी answers तो x raise to power 8 की एक टर्म होनी ही चाहिए अब बाकी जो दो टर्म्स होंगी उनमें जो exponent का variable का exponent होगा वो 8 पावर से कम होगा x raise to power 8 minus 3 x raise to power 7 plus 5 तीन टर्म सिर्फ और variable का exponent 8 से कम question number 4 classify the following as linear quadratic and cubic पर्म्स तो हमें linear quadratic और cubic form में लिखना है मतलब form हमें लिखना है अब variable की अगर degree 2 है तो वो quadratic degree 1 है तो वो linear और degree 3 है तो वो cubic पर्म्स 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 होता है तो यह तीनों पर्म्स हमने फर्स्ट या फर्स्ट या दो वीडियोज हमने लिए हैं उनमें हमने explain किये हैं तो यहाँ पर 2 x square जो degree है highest power variable की 2 है तो यह quadratic पर्म्स पर्म्स होआ तो it is a quadratic पर्म्स 5 p p का variable यहाँ पर exponent 1 होगा तो यह linear polynomial हुआ root 2 into y y raise to power 1 y variable की power 1 है तो यह जो polynomial होगा वो linear polynomial होगा m cube 7m square plus 5 by 2m minus root 7 तो variable का जो highest exponent है वो है 3 तो जो polynomial हुआ वो हुआ cubic polynomial अब a square degree 2 है तो यह quadratic polynomial हुआ quadratic polynomial हमें लिखना है फिर 3 into r cube cube है variable का जो exponent है वो 3 है तो यह जो polynomial है वो हुआ cubic polynomial तो हमने जो पहले अब ही question लिया है question number 4 actually हो question number 5 है और यह question number 4 है तो number सिर्फ change है text book से question तो वही है question number 5 देखिए यहाँ पे write the degree of the polynomials 4 question है लेकिन हम जिस हिसाब से ले रहे हैं वो 5th question तो degree हमें लिखनी है हर polynomial की तो square root of 5 constant अगर अगर नंबर कोई होता है तो उसे हम constant polynomial केते हैं और constant polynomial की degree 0 होती है क्योंकि variable अगर x है तो उसका जो power होता है वो 0 ही होता है variable का exponent अब x raised to power यहाँ पे 0 ही दिया गया है तो degree 0 हो गई x square power 2 है तो degree 2 हो गई ym raised to power 10 यहाँ पे constant value तो variable का highest exponent 10 यहाँ पे 2p minus root 7 constant value है variable का highest exponent 1 तो यहाँ पे degree 1 7y minus y3 plus y raised to power 5 variable का जो exponent यहाँ पे है 1, 3, 5 इन में सभी से सभी से highest 5 है तो 5 इस polynomial के degree हो गई अब जहाँ पे more than 1 variables होते है तो जो एक एक term होती है इन में जितने भी variables है उनके जो exponent है वो उनके power के हमें addition करनी होती है तो यहाँ पे 1 plus 1 plus 1 3 होगा 1 plus 1 2 और यहाँ पे 1 तो इन में सभी से highest 3 है तो इस परला मेल के जो degree होगी वो होगी 3 अब यहाँ पे भी दो variables है तो 3 plus 7 10 5 plus 1 6 1 plus 1 2 तो इन सभी addition में highest addition 10 है तो इस परला मेल के जो degree होगी वो होगी 10 तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तो जो आगे का पर्ट होगा आगे की चो questions है वो हम next वीडियो में cover करेंगे तो आप सभी का बहुत बहुत धनिवाद